नमस्कार, मैं हूं प्रवीण गौतम। दोस्तों, पीएम modi दावा करते हैं कि डबल इंजन सरकार का मतलब भ्रष्टाचार का खात्मा, लेकिन डबल इंजन सरकारों में ऐसे कारनामे सामने आ रहे हैं जिसमें Akshay Kumar स्पेशल 26 जैसी फिल्मों के कई सीक्वल बना सकते हैं। आपने देखा होगा कि Gujarat के एक महाठग ने कश्मीर में जाकर खुद को पीएमओ अधिकारी बताकर ऐशो आराम का मजा लिया। कई सारे ऐसे भी मामले आए जब गृह मंत्रालय का सचिव बताकर करोड़ों रुपए तो कहीं लाखों रुपए की ठगी की गई। और अब तो ऐसा मामला सामने आया है, पहले तो फर्जी पीएमओ अधिकारी बने थे, फर्जी सीएमओ अधिकारी बने थे, फर्जी गृह मंत्री के सेक्रेटरी बने थे, अब तो फर्जी सरकारी दफ्तर भी बन गया। जिस Gujarat में Modi Model को खड़ा किया गया, उस Modi Model में एक व्यक्ति ने सरकारी दफ्तर खड़ा कर दिया। और कमाल तो यह है कि सरकारी दफ्तर को सरकारी विभागों से करोड़ों रुपए का अनुदान भी मिल गया। यह तो अपने आप में और भी बड़ी करामात है। दोस्तों, ये तस्वीर आप देख सकते हैं, उसी सरकारी दफ्तर की तस्वीर है जिसने Gujarat Model का मजाक बना दिया है। दो लोगों को गिरफ्तार किया गया है। संदीप राजपूत नाम के शख्स ने दो साल पहले इस फर्जी सरकारी दफ्तर की स्थापना की। सिंचाई विभाग के अंतर्गत कार्यपालन अभियंता सिंचाई विभाग के नाम से छोटा उदयपुर में यह दफ्तर बनाया गया। और कमाल यह है कि इस दफ्तर को चार करोड़ पंद्रह लाख का अनुदान भी मिल गया। तिरानवे विकास कार्यों के नाम पर इनको अनुदान जारी किया गया। तो निश्चित तौर पर इसमें किसी सरकारी अधिकारी की भी मिलीभगत हो सकती है। दोस्तों, कमाल यह है कि विधायकों के पसीने छूट जाते हैं बजट लाने में, और यहां पर फर्जी सरकारी दफ्तर को भी बजट पास कर दिया गया। चार करोड़ पंद्रह लाख रुपए मिल भी गए और उसके बाद दो साल तक यह दफ्तर चलता रहा। उसके बाद सरकार को शक हुआ, तब जाकर इसका भांडाफोड़ हुआ है और दो लोगों की गिरफ्तारी की गई है फर्जी सरकारी दफ्तर से। दोस्तों, इस कारनामे ने एक नया कीर्तिमान बना दिया है कि आखिरकार ऐसा भी देश में कैसे हो सकता है कि फर्जी सरकारी दफ्तर बन जाए और सरकार बजट पास भी कर दे और बजट इनके खाते में भी आ जाए। आप इस पूरे कारनामे को लेकर क्या सोचते हैं, comment बॉक्स पर अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो thanks के ऑप्शन का इस्तेमाल करें, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। नमस्कार।